Hello and welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Technical Dilshad में। अगर आपने हाल ही में rajasthan board का एग्ज़ाम दिया है, आपने क्लास फाइव का या फिर क्लास एट का एग्ज़ाम दिया है, तो आपको जानकर खुशी होगी आज रिजल्ट जारी हो चुका है। लेकिन बहुत से मेरे भाइयों को प्रॉब्लम आ रही है, वो अपना रिजल्ट नहीं देख पा रहे हैं। जैसे ही वो साइट ओपन कर रहे हैं तो साइट ओपन ही नहीं हो रही है। तो मैं आपको प्रॉपर सही तरीका बताऊंगा जिसके द्वारा आप आसानी से अपने फ़ोन में क्लास फाइव और क्लास एट का result check कर सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर अगर नॉर्मल तरीके से अपना रिजल्ट देखते हैं तो आप यहां पर ज़्यादा से ज़्यादा क्या सर्च करते हैं, एग्जाम सरकारी रिजल्ट इन्फो। अगर आप इस तरह से result check कर रहे हैं तो आपके सामने ये साइट आ जाती है। आप इस साइट को ओपन करते हैं तो आपके सामने ये इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पर मेरे बहुत से भाई result check करने के लिए नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर rajasthan board five the class result 2024 या फिर rajasthan board RBSE eight class result 2024, इनमें से किसी एक लिंक पर टच करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर टच कर लेता हूँ तो हमारे सामने ऐड वगैरह आ रहा है और हमारे सामने ये पेज आ चुका है। अब नीचे की तरफ अगर हम यहाँ पर स्क्रॉल करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पर काफ़ी सारे लिंक आ चुके हैं। जैसे कि क्लास फाइव के लिए ये लिंक आ चुका है। तो अब यहाँ पर अगर आप टच करते हैं तो बहुत से मेरे भाइयों को एरर आ रहा है, इससे आगे नहीं बढ़ रहा है। वैसे ये जो प्रॉब्लम है सर्वर डाउन की वजह से प्रॉब्लम है, क्योंकि काफ़ी सारे विद्यार्थी एक समय में एक साथ अपना क्लास फाइव और क्लास एट का result check करने का प्रयास कर रहे हैं, तो ऐसे में साइट पर एरर आ रहा है। लेकिन मैं आपको अलग से एक और तरीका बता देता हूं ताकि आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो सके। तो इसके लिए मैं आपको नया तरीका बता देता हूं आपको क्या करना है। आपको यहाँ पर गूगल में सर्च करना है राजशाला दर्पण। जैसे कि मैं यहाँ पर राजशाला के बीच में स्पेस दे देता हूँ। अब आप देख सकते हैं राजशाला दर्पण result NIC। मैं यहाँ पर आपको इसकी स्पेलिंग भी बता देता हूँ। जैसे कि राजशाला अगर आपको लिखना है R A J S H A L A Rajshala. उसके बाद आप दर्पण लिखेंगे, दर्पण की स्पेलिंग है D A R P A N Darpan. उसके बाद आप रिजल्ट लिखेंगे, रिजल्ट की स्पेलिंग है R E S U L T। उसके बाद लिखेंगे आप एन आई सी। ध्यान रहे आपको सर्च करना है राजशाला दर्पण एन आई सी। उसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे रिजल्ट आ जाएंगे। नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद आपको इस साइड को देख लेना है शाला दर्पण, और इसका जो डोमेन है वो आप देख सकते हैं Rajshala Darpan dot N I C dot in. आपको इस साइट को ओपन कर लेना है। ये साइट ओपन होने के बाद आपके फ़ोन में कुछ इस तरह से दिखाई देती है और अब आप यहाँ पर अपना क्लास फाइव और क्लास एट का result check कर सकते हैं। आप यहाँ पर रोल नंबर और डिस्ट्रिक्ट के माध्यम से अपना result check कर सकते हैं, या फिर आप रोल नंबर और एप्लीकेशन के माध्यम से भी अपना result check कर सकते हैं, और रोल नंबर और स्कूल एसडी कोड के द्वारा भी या फिर पीएसपी कोड के द्वारा भी आप result check कर सकते हैं। आप यहाँ पर तीनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमने रोल नंबर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब आप यहाँ पर क्लास फाइव या फिर क्लास एट सेट करेंगे। तो मैं यहाँ पर क्लास एट सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना रोल नंबर डालना है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेट करना है, जिस जगह आप रहते हैं उसका डिस्ट्रिक्ट क्या है। तो आपको डिस्ट्रिक्ट सेट करने के बाद यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई देगा। ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आपको सर्च पर टच करना है।
लेकिन अगर आप बार बार ये कैप्चा डाल रहे हैं, गलत हो रहा है, तो आप इस कैप्चा को यहाँ पर टच करने के बाद दूसरा कैप्चा मंगवा सकते हैं, रिफ्रेश कर सकते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पर सर्च पर टच करेंगे तो आप आसानी से अपना rajasthan board class 5 या फिर क्लास 8 का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। video अगर आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली इसी तरह की नॉलेजेबल video में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।